बादलों से बारिष होती है ये तो हमने सुना है पेड़ों से भी बारिष होती है कभी सुना है अफरीका में गरम शेतरों में सुमानी सुमन नाम का एक पेड़ पाये जाता है जो गर्मी में अपनी फलियों के अंदर पानी को इकठा कर लेता है और शाम को उस पानी को पर जिरा जिता है ऐसा लगता है जैसे बारिश हुई और वहाँ के लोगों के लिए पीने के पानी के लिए यही एक सोर्स है इस पेड को बारिश करने वाले पेडि के नाम से पूरी दुनिया में जाना जाता है क्या पहले इस अदबुद पेड़ के बारे में सुना था कोमेंट में जरूर बताएं